Hello friends, welcome to digital training Pratapgarh Uttar Pradesh. दोस्तों, प्रेरणा ज्ञानोत्सव, जी हाँ दोस्तों, तकरीबन साढ़े ग्यारह माह के अंतराल के बाद परिषदीय प्राथमिक विद्यालय बच्चों के लिए दोस्तों खुल रहे हैं। इस सुअवसर पे जो बच्चे शिक्षा से वंचित रह गए या शिक्षा की परिधि से दूर हो गए, अब उन्हें मुख्य धारा में लाना है। मुख्य धारा में बच्चे तभी आएंगे जब किसी भी प्रकार का ज्ञान का उत्सव मनाया जाए, एक प्रकार का सेलिब्रेशन हो, एक प्रकार का विशेष अभियान हो जिसमें एकजुटता होनी चाहिए। एकजुटता केवल शिक्षक और प्रशासन के स्तर पर ही नहीं, बल्कि पूरे समुदाय, अभिभावक और उनके जो बच्चे हैं, ख़ास तौर पे उनमें भी सीखने की, समझने की, कुछ कर गुजरने की ललक होनी चाहिए। और वो ललक तभी पैदा होगी जब ज्ञानोत्सव मनाया जाए। जी हाँ दोस्तों, और ये ज्ञानोत्सव ऐसा हो जो कि मिशन प्रेरणा को आत्मसात करता हो। तो दोस्तों, परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में जो बच्चे अध्ययन कर रहे हैं उनके लिए सरकार ने 100 दिन का विशेष सीखने का अभियान चलाया है और ये पठन पाठन का जो सिलसिला चलेगा ये उत्सव की शक्ल ले सके, इसलिए इस 100 डेज़ के कैंपेन को प्रेरणा ज्ञानोत्सव के नाम से दोस्तों विभूषित किया गया है। अब शुरू में जो बच्चे आएंगे उनका बेसलाइन असेसमेंट किया जाएगा और 100 डेज़ के इस विशेष अभियान के बाद उनका एंडलाइन असेसमेंट किया जाएगा। और एंडलाइन असेसमेंट जो होना है दोस्तों, वो सेट 3 की परीक्षा होगी, यानी स्टूडेंट असेसमेंट टेस्ट होगा। वो देखा जाएगा कि 100 डेज़ का जो भी प्लान गवर्नमेंट ने किया, जो भी शिक्षकों की तपस्या रही, जो कि पठन पाठन का जो दौर चला, जो शिक्षक शिक्षार्थी का संवाद हुआ, जो एक प्रकार का ज्ञान की ओर उन्मुख अभियान रहा, उसके क्या परिणाम आए। तो दोस्तों, ये पूरी की पूरी सरकारी मशीनरी और पूरी की पूरी ये जो बौद्धिक ताकत है, ये पूरी की पूरी शैक्षिक परिवर्तन को के को उन्मुख बच्चों में अधिगम प्रतिफल को सुनिश्चित करने के उद्देश्य से एक योजनाबद्ध तरीके से जो अभियान है, यही अभियान प्रेरणा ज्ञानोत्सव के नाम से दोस्तों सरकार ने इसे विभूषित किया है। आते हैं, देखते हैं कि इसकी की हाइलाइट्स क्या हैं। इसमें हमारे माननीय जिला अधिकारी, माननीय मुख्य विकास अधिकारी, माननीय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की क्या भूमिका होगी, शिक्षक किस रूप में इस अभियान को सफल बनाएंगे, किस रूप में शिक्षा की चौपालें लगेंगी और इस पूरी के पूरे जो अभियान है उसमें क्या मुख्य बातें होंगी। तो बिना देर किए आते हैं टॉपिक पे। दोस्तों, बच्चों को मुख्य धारा से जोड़ने एवं उनकी दक्षताओं को बढ़ाने के लिए विशेष प्रयास किए जाने के दृष्टिगत सौ दिन का विशेष अभियान प्रेरणा ज्ञानोत्सव आयोजित किए जाने का निर्णय लिया गया है। अब इसमें की हाईलाइट क्या होंगी? इसमें जो केंद्रीय जो प्रकाश पड़ेगा दोस्तों वो प्रेरणा लक्ष्य पे होगा, प्रेरणा लक्ष्य एवं प्रेरणा तालिका पे होगा, मॉड्यूल पर चर्चा होनी है, सहज पुस्तिका जो कि बच्चों के अंदर रीडिंग कैपेसिटी डेवलपमेंट के निमित्त है उस पे बातें होंगी। यानी ये सब की हाइलाइट्स हैं और इन्हीं की हाइलाइट्स को मद्देनज़र रखते हुए ये अभियान दोस्तों चलना है। आधारशिला संदर्शिका, गणित किट, शिक्षक डायरी, प्रिंट रिच मटेरियल, समृद्धि मॉड्यूल। आगे चलते हैं दोस्तों, पाठ योजना, पुस्तकालय, रिपोर्ट कार्ड, बाल संसद, विद्यालय प्रबंध समिति के अलावा दीक्षा ऐप एवं read along app, WhatsApp classes. उसके बाद दोस्तों शैक्षिक, यहाँ पे बात हो रही है कि शैक्षिक अबोध का पुनर्निर्धारण, जो शैक्षिक अवधि है, पहले जो शैक्षिक, सॉरी यहाँ अबोध लिखा हुआ है, जबकि यहाँ पे ये क्लियरली आपको विजिबल लग रहा है, यहाँ बड़ी ई की मात्रा है जबकि यहाँ छोटी ई की मात्रा होनी चाहिए। थोड़ी मिस्टेक हो गई है, कोई बात नहीं, आप समझ सकते हैं। यहाँ शैक्षिक अवधि जो टाइम एंड मोशन है वही बात हो रही है कि इसका पहले जैसा बात नहीं है। टाइम एंड मोशन के हिसाब से शैक्षिक जो अवधि है वो पुनर्निर्धारित हो गई है।
स्मार्ट क्लास का संचालन दोस्तों होना है, समावेशी शिक्षा की बात होनी है। आगे चलते हैं, शारदा प्रणाली की भी बात होगी, एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम लागू होना है, प्री प्राइमरी यानी आंगनबाड़ी, बालवाड़ी अब जो प्राथमिक विद्यालय के प्रांगण में चल रहे हैं, वहाँ पे आंगनबाड़ी जो शिक्षिकाएं हैं उनको प्रशिक्षित किया जा रहा है। उनको सीडीपीओ और कार्यकर्त्री के अलावा जो एआरपी हैं वो ट्रेन कर रहे हैं। नए तरीके से अब उन्हें बच्चों को पढ़ाना है। सहयोगात्मक पर्यवेक्षण की बात होगी, संकुल शिक्षक की क्या भूमिका है दोस्तों उसकी बात होगी, और दूरदर्शन कार्यक्रम जो चल रहा है नौ से एक उसकी बात होगी। अब यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है कि टास्क फोर्स क्या होगा। इसमें जिला स्तर पर जिलाधिकारी महोदय द्वारा पाँच पाँच गांव में शिक्षा चौपाल लगाई जाएगी। ये तो जिला स्तर पे हो गया। ब्लॉक लेवल पे उप जिलाधिकारी ने एसडीएम साहब के द्वारा दस दस गांव में शिक्षा चौपाल लगाई जाएगी। और उसके बाद समृद्धि मॉड्यूल की बात हो रही। विद्यालय खुलने के बाद प्रारंभिक कक्षाओं में अपेक्षित अधिगम स्तर को प्राप्त करने के लिए हंड्रेड डेज का रेमेडियल टीचिंग कराई जाएगी, जिससे कि बच्चों द्वारा प्रेरणा सूची में निर्धारित दक्षताएं प्राप्त की जा सके। रेमेडियल टीचिंग से पहले समस्त बच्चों की भाषा एवं गणित का प्रारंभिक आकलन करके प्रेरणा तालिका में अंकित किया जाएगा। बेस लाइन सर्वे करके बच्चों को तीन समूहों में बांटा जाएगा। पहला समूह गणित कक्षा एक व दो और हिंदी कक्षा एक। यहाँ पे दोस्तों समूह पहला जो है उसमें गणित कक्षा एक और दो के बच्चों को शामिल करेंगे और हिंदी का केवल कक्षा एक का बच्चा शामिल करेंगे। द्वितीय समूह में गणित कक्षा तीन व चार को शामिल करेंगे और हिंदी में कक्षा दो और तीन को शामिल करेंगे। और तीसरा समूह रहेगा गणित कक्षा पाँच के बच्चों को शामिल करेंगे, हिंदी कक्षा चार व पाँच के बच्चों को शामिल करेंगे। अंतिम आकलन होगा दोस्तों एंडलाइन असेसमेंट होगा। रेमेडियल टीचिंग के हंड्रेड डेज के बाद समस्त बच्चों का सेट थ्री परीक्षा के द्वारा असेसमेंट किया जाएगा तथा विद्यालय द्वारा रिपोर्ट कार्ड बनाए जाने हैं। तो दोस्तों ये जो प्रेरणा ज्ञानोत्सव है ये हंड्रेड डेज का कैंपेन है। इसमें राज्य परियोजना द्वारा प्रेषित वो सारी बातें आ जाती हैं जो बच्चों के अधिगम प्रतिफल को बढ़ाने और शिक्षक की क्षमता संवर्धन के निमित्त बनाए गए और जिसका शिक्षकों ने लाभ लिया। अब पूरी तरीके से शिक्षक पेडागॉजिकली इम्प्रूव्ड हैं।
जो राज्य परियोजना कार्यालय निशातगंज लखनऊ के माध्यम से जो संसाधन, शैक्षिक संसाधन उपलब्ध कराए गए, उसके अलावा उनकी सीमेंट या एसपीओ के द्वारा तमाम यूट्यूब सेशन संचालित करके समय समय पे उनको ट्रेन किया गया। अब वो समय आ गया है कि बच्चों के बीच में वो अपने जो संचित ज्ञान है, जो नई अंतर्दृष्टि शिक्षकों में विकसित हुई है, उसका वो प्रयोग करें और हंड्रेड डेज़ का ये जो कैंपेन है उसे सफल बनाएं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा? यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पर कमेंट करें। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.